तो फाइनली आज की ट्लास स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट 36 गड़ का मत देखा लें इतिहास जो आप ए होस्टल वाड़ा ना, SI भरती जितने भी एक्जाम होगा आने वाला चाहे आप PSC या SSC जितने भी परिछाओं की तयारी कर रहे हैं आपका 36 गड़ के मत देखा लें इतिहास से प्रसने पूछे जाते हैं यह जो कोश्चन लाया हूँ वर नाइनर कोश्चन लाया हूँ टेस्ट की रूप में टोटल हम देखें के 50 अब्जक्टिव कोश्चन यह आपका CG PSC बहुत ही महत्तपूर्ण क्लास है यह कोश्चन आप लें पढ़ लिया समझो मत दे तयारी करना चाहते हैं उन युवाओं के लिए यह बेश्ट क्लास है यह कोश्चन आप लें पढ़ लिया समझो दुबारा कोई कोश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं पढ़ने वारी है ठीक है मैं जितने भी कोश्चन लेकर रहा हूँ इतने भी विगत वर्सों से आया जो लोग होस्टल वाड़न है या फिर SI भरती या फिर CG PSD की तयारी करना चाहते हैं तो जल्दी से जाएगा वीडियो को प्लीज सस्क्राइब कर लिजेगा ठीक है डेली क्लासस करने के लिए यह लाश्ट चांस है आप सभी के लिए ठीक है जो लोग अभी तक चैनल को सस् स्क्राइब कर लिजेगा बेल आइकन के घंटी को आल पर सेट कर लिजेगा जब भी मैं ऐसे रिलेटेट कोस्टन लाऊंगा नोटिफिकेशन के अमाद हमसे आपको मिल जाएगा साथ है आप सभी के लिए और अच्छी गुड नीज है वीडियो के एक बार लाइक कर दिजे वीडियो मेनाना मैं बंद कर दूँगा ठीक है वीडियो नहीं बनाऊंगा दूबारा मैं ठीक है तो इसलिए मैं आप सभी को कहरे हूँ कि जितने भी कोस्टन करा रहों उसको रट ले ठीक है रट ले कोस्टन को ऐसे ही कोस्टन आपकी PSC व्यापाम ESI भर्धी होस्टल वा आपका part 3 वीडियो है अती महत्तपूर्ण है एक ही वीडियो में आपका पूरा concept clear हो जाएगा तो 36 गड़ का मध्यकालिन इतिहास किस राजवन से सुरू होता है तो जो 36 गड़ का मध्यकालिन इतिहास है आपका कल्चूरी राजवन से सुरू होता है ठीक है यह आपका CGPACP 2017 म मैं देखिया आप सभी को one-niner question लेकर आया हूँ इसको पकर रट ले दोस्तों पकर रट ले ये question आएगा ही आएगा किस राजा ने 36 गड़ में कल्चूरी राजवन्स की new रखी यानि की सत्ता रखी तो आपका कलिंग राज है ठीक है इसके बाद है आपका कलिंग राज ने अपनी राजधानी किसे बनाया है तो कलिंग राज ने अपनी राजधानी तुम मान ने बनाया ठीक है तुम मान ये आपका तुम मान आ जागए mistake है ठीक है यहाँ पर राज आ जाएगा ठीक है ये ऐसा लिखते है तुम मान ठीक है जो कलिंग राज ने अपनी राजधानी क प्रनाया है, तो माराको बनाया है, उसके बाद है. उसके बाद है, 36 गड़ में कल्चुरियों की प्रतधम राजदानी क्या है?. तो 36 गड़ में कल्चुरियों की तो मार करा है या आपको सीजी प्रेश्टी और एडि이ओ के QChr 40 में आया हुआ । ठीक है साथ ये 2018 में भी question पूछा जा चुका है वीडियो में last तक जड़र बने रहे हैं ऐसे question आप exam में आएगा ही आएगा ठीक है इसलिए मैं आपको question लेकर आया हूँ किस कैसुरी राजा का जो वर्नर है अलबुरूनी नहीं किया था ये आपको calling रहा जाएगा मैं आपको क्या करा रहा हूँ मध्यकालिन इतिहास मध्यकालिन इतिहास से ऐसे exam में पूछे जाते हैं इसलिए मैं बार बार करा रहा हूँ और ये last video है ये एक ही video आपको पूरा concept clear हो जाएगा जो लोग अभी तक चैनल को subscribe नहीं है जल्दी से जाएगा वीडियो को subscribe कर देजएगा और साथ ही video को like कर देजएगा तभी उसको channel दुबारा दिखेगा जितने भी बैच्चे जूर चुके है बार वीडियो को like कर देजए क्योंकि ये video दुबारा आपको नहीं भीजएगा श्रिफ मैं like मांग रहा हूँ बिल्कुल free class है ना कोई पैस आपको नहीं दिया जा रहा है बस जितना जूर जूर चुके है वीडियो को like करते जाएगा ठीक है चलिए इसके बाद देखेंगे कि किस कल्चुरी राजा ने महिसा सुर मर्दनी के मंदिर का निर्मान कराया है तो यह आपका कलिंग राज जो है महिसा सुर मरंदनी मंदिर का निर्मान करवाया है किसे कल्चुरी राजा ने उतकल अभियान के लिए सहता की थी तो यह कमल राज सीजी पेस से 2019 19 में पूछा है ठीक है किसे कलचुरी राजा ने उतकल अभियान के लिए इसको नोट कीजेगा या फिर इसके लिए सकते हैं ठीक है इसका पीडिया आपको नहीं मिलने वाला ठीक है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं साथ ही जो लोग वाटसप ग्रूप पर जोड़ना चाहत रहते हैं डेली क्लास के लिए तो डिस्क्रिप्सार की निचल इंग में दिया गया है ठीक है चलिए आगे बढ़ते है किस कल्चूरी राजा ने रतनपूर नगर बसाया था तो जो रतनपूर है अपना रतनदेव ठीक है कौन से कल्चूरी राजा है रतनपूर नगर को बसाया था उसके बाद किस राजा ने अपनी राजधानी रतनपूर को बनाया था ये भी रतनपूर है देखें कैसे question को घु पूछा है टीक है इसके बाद देखी ये भी कोस्ट्यन में आया हुआ है कहता है कि किस कल्चुरी राजा ने रतनपूर में महमाया देवी का मंदिर बनवाया था ये आपका रतनदेव आया कि देखें कैसे कैसे कोश्टन घुमा घुमा कर कुछ रहा है CG PSC pre 2017 PLUS ADO मैं आप सबी को बार बर बता रहा हूँ ये question हर बार आता है इसलिए मैं यही question लेकर आया हूँ और ये question आपके PSC pre में और यहाँ पर SI भरती और होस्टल वार्ण और ADO ये सबी जितने भी exam होने वाला है ये उनकी लिए best class है इसको रट ले जितने भी question लेकर आया हूँ उसको रट ले बार बार वीडियो को देख ले ये question आपको रटना ही पड़ेगा अगर exam में selection लेना चाहते हो तो ठीक है या फिर video को download कर लो ठीक है वीडियो को क्या करोगे download ठीक है download कर लो कभी भी अगर इर्जाम दिलाने जाओ गए तो एक बार ठीक है एक बार वीडियो को जरूर देख लेना ठीक है देखें महमाया देवी का मंदिर कब बना था तो यह आपको ग्यारवी सदी में बना था तलाब ये भी रतन देव ने करवाया था किसका तलाबों का ठीक है ये आप सभी के लिए कोश्चन है आप बताएगा मंदीरों की नगरी किसे कहा जाता है ठीक है आप सभी के लिए कोश्चन है जितने भी बच्चे जूट चुके है एक बार कमेंट करके बताईएगा कि मंदीरों की नगरी किसे कहा जाता है मंदीरों की नगरी किसे कहा जाता है जल्दिस कमेंट करके बताईएगा देखिए बहुत लोगों का फटा फट आंसर आना चुरू हो गया वोट your dear to a little मौट का सरा एक हिए कि इस ईस्ज़ने लोगों को कि आंसर आप और अजरे मंदीरों की नागरी कि मेटेत में के लोगों कि आंसर आ राया है उनका भी बिल्कुल वह नहीं है यह देखिए 30 लोगों का अंसर आया 30 लोगों का अंसर आ चुका है चलिए किस कल्चुरी राजा को सकल को सल दुपदी की उपादी धारण की थी कितना कोश्चन देखिए यह बहुत सारे कोश्चन है आपको सभी कोश्चन अलगबग आज मैं कराऊंगा ठीक है अब पूरा वीडियो को लास्त देख लेना और रट के चले जाना ठीक है ऐसे एक्जाम में आ गया तो आपका सेलेक्शन टैय है ठीक है यह आपका मद्यकली नितिहास करा रहा हूं ऐसे कोश्चन अब उग्जाम में और देखने को मिलेगा ही मिलेगा ठीक है क्या है पृत्वी देव प्रथम जो की सकल कोसलपती की उभादी धारण के थी किसने पृत्वी देव प्रथम ने उसी प्रकार किसे कलजूरी राजा को एक किस घजार ग्रामों को अधिपती कहा जाता है तो आपका पृत्वी देव प्रथम है कोश्चन को घुमा घुमार को वही वही कोश्चन पूछा जाता है ठीक है किस कल्चुरी राजा का जांजगीर नगर बस आया गया है ठीक है जांजगीर नगर मैं बार बार बोर रहा हूं वीडियो को सस्क्राइब कर लिजेगा डेली क्लासस के लिए इसका पार्ट वान और पार्ट टू वीडियो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंग में दिया गया है अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो चाहिएगा वीडियो को देख ठीक है किसको हराया था भुजबल को वो कौन है आप कमेंट करके बताइए कि धुर सब्सक्राइब नो कौन है और इसा के राजा दिखे जो लोग क्लास कर रहे हैं फटाफट आंसर दे रहे हैं कि इस राजा को गज सर्दुल कहा गया है तो वो भी आपका जाजले देव फ्रत्थम होगा उसी प्रकार कल्चूरी राजा ने पाली के स्रीव मंदिर के जीनों द्वार करवा है य यह पार्ट 3 वीडियो है और इसके बाद मत्य का लिट्यास कोश्चन नहीं ला पाऊँगा त्योंकि जितने भी कोश्चन है व्यापम और प्यस्टी में अकसर पूछा गया है है ठीक है होस्टल वाराने के लिए भी बेश्टक्लास है यसाई भरती के लिए भी बेश्टक् हां तो उसे में बहुंच सारे कोश्चन आएगा आपके 36 समाने गया तो मैं आपको कराने वाला हूं 36 समाने गया प्लस भारत का समाने गया दोनों ही क्लास में डेली कला रहा हूं जो लोग तयारी करना चाहते है जल्दी जाएगे वीडियो को सब्सक्राइब कर लिजेगा लेटेस टाइम पर लेटेस टुडियो अपलोड की जाती है ठीक है हां मैं आपको CG, PSC और व्यापम की तयारी करवाता हूं ठीक है जो लोग तयारी करना चाहते हैं या पि जो लोग चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या जो लोग नए स्टूडेंट आए य नीचे लिंक में दिये गया पूरा प्ले लिस्ट आप चेक कर लिजीगा तब वीडियो को सब्सक्राइब किजीगा ठीक है अगर आपको जानकरी अच्छी नहीं लगती तो वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है यह आप लोगों के लिए ठीक है मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल फ्री क्लास कर आ रहा हूं इसके बाद पैड मैं टेस्ट लेने वाला हूं ठीक है अगले हबते से आपका टेस्ट शरी स्टार्ट हो जाएगी बाद आपका क्या है ऐगा किस कलचुरी राजा चांदी के सब्सक्राइब के स्ब्सक्राइब और एबियों में और जीयों होफ ने आया कोश्चान है बहरेंद्रसा है ठीक है जो कोशगई इस्थरांतरीत की गई थी आज आप लोगों ने यह कोश्चान पढ़ लिया समझो मद्यकली इतिहास कम्प्लिट कोर्स है ना कम्प्लिट कोर्स का मतलब में बता रहा हूं यह ऐसा है कि जितने भी कोश्चन आता है मैं लेकर आया हूं किस कल्चुरी राजा ने कोशगई माता का मंदीर बनवाया यह आपको बहरेंद्रस आया है वसी प्रकार किस कल्चुरी राजा में 36 गड़े में जब मंदीर किस कल्चुरी राजा ने कौन सा कल्चुरी राजा है जो 36 गड़े में जमबंदी शुरुआत की तो आपको कल्यान साय कल्यान साय नोट कीजिएगा कल्यान साय आप बताएगा कि कल्यान साय किस मुगर राजा की समकालिन था तो आप बताएंगे अकबर ठीक है अजो तकत्तपुर को नगर बसाया था इसी प्रकार यह कोश्टन फिर से आया हुआ है देखें प्यसी जियो और एडियो यानि की डाटर एडियो की आया है उसके बाद है जियो और सिजी प्यसी में इसलिए बार बार पॉर्लों जो रोग होस्टल वाड़न नेसाई भरती या फिर स की तैयारी करना चाहते हैं ये 36 गड़ का इतिहास का टॉपिक चर रहा है मत्यकालिक से ये कोशन आपने पढ़ लिया समझो क्लियर ठीक है अब मैं दुबारा नहीं बोलने वाला जिसको पढ़ना है पढ़ेगा दिखिए बार बार बोलना मेरे को अच्छा नहीं लगता ठी दूब देखेगा ठीक है चलिए गवपाल मिसर के नाम कभी किस कल्चुरी राजा के दरबार में था वो आपका राज इसनी है ठीक है राज इसनी अब यहां से आपको कोशन आएगा ठीक है रगुनास नहीं से कोशन आता है तो देखिए किसे अंतिम कल्चुरी सोतंतर गुनास व्यापम देखिए इसको चात्रवाश अधिक्चत यहां तक भीचात राज सोतंतर कल्चुरी राजव मनावें छिमाक कैसे पुछा है कें किसे अंन्तिम कल्चुरी सोतंतर कल्चुरी सोतंतर कल्चुरी कें पूछा जा रहा है कि स्वतंतर MT लुते कि लास्ट अ आता है और आप लोग रटले रगुनात्स नहीं पर किस मराठा सेना पती ने हमला किया तो यह आपका आपका बहुत है इतना बहुत ही तेखिए आता है हरी जाम में राटलो दोस्तो राटलो राटलो लाहूरी कल्चुरी वन्स की स्थापना किस ने की थी सीजी पेसी प्री में व्यापम में डियो हाई कोट जितने भी व्यापम पेसी में आया हुआ है तो लहुरी कल्चुरी वंस की स्थापना किसने की थी लहुरी कल्चुरी वंस की स्थापना CGPSC व्यापाम हाई कोट में आया हुआ इसको रट ले केसव देव ने लहुरी कल्चुरी वंस की स्थापना केसव देव ने की आया किसने केसव देव ने लाहूरी कल्चुरी वेंस की प्रथम राजधानी क्या थी तापक खलारी लाहूरी कल्चुरी वेंस की प्रथम राजधानी क्या थी CG, PSA और AG बिल्कुल आएगा question इसको राट ले दोस्तों बिल्कुल आएगा अगर आएगा अगर आएगा मतलब आएगा ठीक है आप देखते हैं यहाँ पर जितना हो सके पढ़ो वीडियो को ठीक है वीडियो को अच्छा से पढ़ लिजेगा वीडियो को दुबारा देखो एक बार मैं याद नहीं होता दुबारा देखो उसमें क्या दिक्कत है है ना दुबारा कि प्रत्रम राज़ानी खला रही थी उसे पर लाउनी कल्चिर विंस की किस राजा को अठारा गड़ों को वीजेता कहा गया है देखिए अठ सिंगन देव को है ना देखिए जितने भी कोस्टन में आप सभी के लिए रहा रहा हूं यह PSC या फिर CG व्यापम में पूछा जा इसलिए मैं कोस्टन लाता हूं ठीक है हां बिल्कूल पढ़ लीजिए दोस्तों पढ़ लीजिए यह कोस्टन आएगा ही आएगा ठीक है यहां से आपके अगर कोस्टन नहीं आता मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा वीडियो को क्या करूंगा नहीं बनाऊंगा दुबारा ठी लाहरी कल्चुरी वंस की किस राजा को 18 गड़ों को विजेता कहा गया शिंगन देव को उसी प्रकार लाहरी कल्चुरी वंस की किस राजा ने राज़ानी वनाया था तो यह आपका होजाए कि ब्रह्म हदे और देखे कई बार एक्जाम में आया है मैं बार बार बोर रहा हूँ देखे खलारी में खलारी देवी के मंदिर करने मान किस ने करवाया था आपका देव काल मोची है सीजी व्यापप में अमीन पटलारी में आया है छातरवासा दिक्टेग में आया है ठीक है इसके बाद लाहुरी कल्चूरी वन्स के उल्देवी कों थी गजल लचमी है नव स्थी प्रकार जेखे लाहुरी कल्चूरी वन्स के राजाओं में अपने प्रासांसन गो किसमें विभाजित किया 5000 पेस्ट एडीयों में तीक है उसी पर एक गड़ में कितने गाहों होते हैं एक गड़ में 84 तो आप बता रहा हुँ टीन गड़ में कितने गाहों रहे हैं तो उसी प्रकर तीन गड़ में कितना होगा जल्दी से बताइए कमेंट किजीगे तीन गड़ में ऐसा करो ना भई 84 गुणा तीन कर दो आंसर आ जाएगा कितने लोगों का आंसर आ गया है 84 इंटू 3 4 तीय बारा का 2 हांसिल 1 और 8 ते 24 और 25 यानि कि 252 यानि कि एक गड़ में 84 होता है तो उसी प्रकार तीन गड़ में आपका 252 होगा यानि कि 252 गड़ के प्रमू को क्या कहा जाता है दाव ग्राम के मुख्या यानि कि ग्राम के प्रमू को क्या कहा जाता है गोटिया उसी प्रका एक गड़ के कितने बाहरों में अथाते हैं साथ उसी प्रका लाहुरी कल्चुरी वन्स का अंतिम राजय किसे माना गया है तो आपका अमर सिंग ये विव्यापम और अमिट पटवरी में आया है वसी प्रकार लाहुरी कल्चुरी वन्स के प्रतुक मंत्री को क्या कहा जाता है? महामात्य कहा जाता है लाहुरी कल्चुरी वन्स के राजा के रच्छा को क्या कहा जाता है? महाप्रतिहार कहा जाता है लाहुरी कल्चूरी वन्स के न्यादी सधीकारी को दांडिक कहा जाता है वसी प्रकार कल्चूरी वन्स के महाप्रभू वल्लभाचारे के लिए कहां दुधारी मट को बनवाया था रैपूर में धारी मठ कहां प्रसिद है रहपूर के लिए व्यापा में डियो और एजी 3 में आया है अब हम देखेंगे फणी नागवान से संबंदी ठीक है तो 36 गड़े में फणी नागवान का संथापा कौन है तो अपका अहिराज है यह अहिराज टीजी पेसी एबियो और जियो में आय त्रिक है जितने हैं जितने बросने कोंष्टन लाया रहा हूं जितने भी इस सब इंक्जाम में आया हुआ हुआ कंजब में आय खुआ है कम कम दो से तीन बार से नागवान ने इसीत वाँर पर्टी Además में पुछा गया है इसलिए में बार बार बोल ओगो, इसको अच्छे से जाना जाता है तो बोराम देव को आधिवासियों का देवता के नाम से जाना जाता है उसी प्रकार फड़ी नागवांस के किस राजा ने मडवा महल कर दुलहा देव देखिए व्यापम है और अमीन पटवारी में इसी प्रकार में पोर रहा हूं आप तैयारी कर लिजी गया व्यापम की या फिर पीएससी की दोनों को क्लास करते जाएगा 90% गारांटी है मेरा वीडियो को लास तक देखो कंप्लिट कोर्स के साथ इसी चैनल पर बिल्कुल फ्री क्लास कोई पैसा नहीं लिया जाएगा ठीक है अब देखते हैं तो फड़ी नागवन्स के अंतिम राजा को कौन माना जाते हैं मोनिंग देव अब चलिए फड़ी नागवन्स से संबंदित प्रस्ना पढ़े हैं अब कांकेर के सोमवन्स से पढ़ेंगे मैं एक ही क्लास में पूरी चेप्टर क्लियर करना हो आला हूं लार्व तक बने रहिएगा जिंको तयारी करना है यदि सेलेक्सिन लेना है Son उयानि कि विढ़ेंगे स्वन्स सोम इनका स्थापना कितन की ठीक है जल्दी से बता आएगा Son सोम इनका स्थापना किसने कि तिस्नी हिराज ने, देखिए, कौन-कौन से क्लास के अभी फड़ी नागों से संबंधित किये, उसी पर सोम से किये, उसी पर कल्चूरी से किये, उसके बद लहोरी साखा से किये, कितने कोशन करा रहा हूं, हैं एक ही वीडियो पूर चैप्टटल किलिए यह सभी पढ़ लो सभी को पढ़ लो क्लियर हो जाएगा प्येसी भी क्लियर हो जाएगा नहीं और व्यापां प्रसिद्धरीं राजा है ब्याग राज के बाद विया अगर वह पढदेव का संबन्स previous सौम कई और सोम मं ढानिक चिन्दाग नागस क्छिन्देग स्थाूं प्रिक घी चिंदाग вопрос कि साथिव कल्टि ड़ए इतने ढ़ने यह इस्चिन्दागै वोस्त्रा प्रिक प्रेजी पीजो आएका मिन्हें है 논ियों Sub crолж už और तौPP अब निपती भूसन को ने चिंदक नागवन्स के जो इस्थापित किये हैं तो अभी लेक में लिखा क्या है एरन कोट लिखा है व्यापाउं और रमिन पटवाड़ी और DTO यानि कि DEO मतलब होता है डाटा एंट्री आपरेटर अब बताए कि बार्शूर के तलाब और सीव मंदिर करिमार किस राजा कि समय में हुआ था करवात नहीं कुला समय पूछा गया धारवार वज के समय में अब बताए कि समय सवर देव को किस कल्चूरी राजा नहा रहा था अब भी हम पढ़े हैं जा जलने देव ठीक है देखिए 90 लोगों का आंसर आना स्टार्ट हो रहा है मतलब तयारी अच्छे सिख कर रहे हैं ठीक है चिंद अका नागवन के अंतीएन राज़ा कौन मने जाते हैं हरिस्चेंदर देखिए बहुत लोगों का आनसर फटा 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 आरा है काक्ती वं से अब देखेंगे काक्ती वं से हां बिल्कूल PSC और Vyapamp ये दोनों ही क्लास हमारे चैनल पर पड़ती है हां बिल्कूल वीडियो को दुबार देख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं वीडियो को डाउनलोड कर लो है ना वीडियो को डाउनलोड कर लो पूरा देख लो एक बार नहीं तो दो बार देख लो लेकिन अच्छे से रट लो चलिए काक्ती वं से देखेंगे कोस्चान आप अब काक्ती वं स में काक्ती वं स की स्थापना किस ने की थी अन्नम देव ने वेवी PSC और ABO में आया है उसी प्रकाक्ती वंस की प्रात्मिक राजानी क्या है मंत होता अब देखें यहाँ पर अन्नम देव ने किस मंदिर का निर्मान करवाय था यह दंतेश्वरी देवी अमिन पटवारी DO में आया है किसे चालकी वंस का राजा का दंतेश्वरी देवी का मंदिर का है दंतेवारा में दंतेश्वरी मंदिर या दंतेश्वरी देवी का मंदिर का है दंतेवारा अन्नम देव के बाद इस वंस के राजा कौन बने पूर्सोत्तम देव अन्नम देव के बाद इस वंस के राजा पूर्सोत्तम देव बने सिजी व्यापाम, डाटा एंटे अपराटर, ग्रेट 3, वज़े प्रगार कि इसने 36 गण्चा परवक्त की, वो भी पूर्सोत्तम देव ने हैं, ठीक है, किसे रतपती की उपाधी मिली है, रतपती पूर्सोत्तम देव, यह मैं आपको बार बार नहीं बताँगा, यह सब जितने भी कोशन है, प्यस्टी और व्यापाम में आया है, यानि कि आप होस्टल वाडर में तयारी करें, चाहिए साही भरती की तयारी करें, या फिर पीस्टी प्री एक्जाम की तयारी करें या फिर सब इस्पेक्टर की तयारी करें कोई भी एक्जाम की तयारी करें अगर पीस्टी के अंतर आ रहा है है ना अगर आपका पीस्टी के अंदर जो भी वेकेंसी आता है या व्यापम के अंदर जोगी विकेंसी आता है यह दोनों ही क्लास हमारे चैनल पर कराई जाली है 20 नौंबर से बिल्कुल क्लास प्रारण करती कि यह 20 नौंबर से पूरा क्लास अगर तयारी करना चाहते हैं प्ले लिष्ट पर जाएगे पूरा क्लास आप देख ले पूरा क्लास कंटीनी कर ले ऐसा है खोशन आपका कि आप सेलेक्शन ले लेगे है ना जो लोग सेलेक्शन लेना चाहते हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया मैं detention करते हैं मैं इसलिए बार बार बता रहूं जो लोग subscribe किये रहेंगे या फिल वीडियो को like किये रहेंगे न उसी को मैं अब notification भेजूँगा मैं देखिए मैं free class कर आ रहा हूं इसका मतलब यह नहीं कि आप लोग वीडियो को नहीं देखोगे वीडियो को देखोगे और selection लोगे ठीक है हाँ बिलकुत thank you और है कोई बात नहीं वीटे कोई बात नहीं अच्छा से तैयारी करो हाँ दलपत देव चलिए अब दलपत देव से देखते हैं किस काक्ती राजा निलू पंद ने हम लग किया था दलपत देव ने किया था अब किस काक्ती राजा को करांती का मसीह कहा जाता है अजमेर सी हैं है न मैं बारवा नहीं बता हुए जितने भी कोशने आया है काक्ती राजा ने अजमेर सीं की गृद्धु सेडंतर किया दर्या देव के आप देखें कोर्ट पार्ट की संदी किस समय हुई थी दरिया देव के सासनकाल में हुई थी जो कोर्ट पार्ट की संदी हुई थी है ना कोर्ट पार्ट की संदी कब हुई थी चलिए सन बताइए आप कौन सा सन है कोट पाठ की संदी कौन से हुई वे संद में बताईए कौन सा है हाँ कौन सा है जल्दिस कमेंट किजेगा मराटो को टाकोली देने सिकार किसने किये था महापाल देवने अंग्रेजों के अधिन अंतिम काक्ती राजा भैराम देवा पेस्टी एजी में आया है आप किसने 36 गड़ की प्रथम विद्रोहिणी रानी चोरीस को कहा जाता है कल्चूरी राजवांस के अंतिम राजा कौन है प्रविर्चेंद और प्रविर्चेंदर का देखिए 1966 में है गोली काण में हुई थी अब परणे वाले हैं 36 गड़ के प्रीचशे प्रदेश में 36 गड़ माने जाते है गड़ो का विभाजन किस नदी के अतार पर किया गया है शिवनात माडी मनित नाम का गड़ वरतमान किस जिले का हिस्ता है ताप और को प्रवा आ जाएगा ठीक है लाफागाड की जीले में है कौरबा में उसी पर चती जड़ के सबसे बड़ा तस्रील कौन सा है पोड़ी उक्रोडा ये एक्जाम में आ है उसको रट ले रट ले बिलकुर रट ले रट ले चती जड़ के सबसे बड़ा तस्रील कौन सा है पोड़ी उक्रोडा एक ही वीडिय नम किसा अनुपूर में ठीक है वो मेरा गड़ के कि जीले काई सा यह इतना हो इंपोर्टन नहीं है पढ़ लेकिन भारत के जाधी की समझ च्छतिदर के किसका हिस्सा था यह आपका सेंटर प्रोवेसिंग और बरार के लिए और च्छतिदर के सबसे बड़ी रियासत कौन से थी था अपका बस्तर प्रोवेसिय पिससर के सबस्स् Kaz까지 जाइब ऑर शे ले का सटी को लाइक कर दो मेंव सबस्क्राइब कर लो ऑप जाए लिए और चलिक्व क्या है च्छटिदर के सबसे बड़ी रियासत कौन से बस्तर सबस्दिर के सबसे छोटी रियासत fak philanthropy ? प्रविव क्या है जट्टी द्ट के सबसे बड़ी रियासत बसतर खौन से दीशा में है दीशा वताया कौन से दीशा में दक्षिन बल्कुल सही तो अब यह बताईए आप सुनी के लिए question है कि यह ज़त्ती द्टी दड़ के सबसे छोटी रियासत सकती है कौन से दीशा में कमेंट करके बताइए है हाँ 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 छत्ति जड़ के कौन सी रियासर भारत का सबसे पहले विला उपाथर रायगा देखिए अब यह वाला कोशन हम कल करेंगे कि पार्ट फॉर में बहुन टैम हो गया है अब कम्पूटर के क्लास भी वो नहीं है न हांग गणिति की कलास हो चुकी है और कम्पूटर की ख्लास अभी नेक्ट होना वाला इसलिए यही पर वीडियो को इस्थकित करते हैं पार्ट फॉर वीडियो में complete करा दूँगा 36 एड़ के कुछ प्रमुगी स्थानों के प्राचिन नाम ठीक है धमतरी के प्राचिन नाम धमतरी है उसी पिर बस्तर का प्राचिन नाम चक्रोड भमार्ड कोड भी कहते हैं ठीक है यह हम कल देखेंगे पार्ट फॉर में एक ही क्लास में करवा देना था लेकिन देखें आप और कुछ समय हो गया है आट बजने को है ठीक है एक घंटे कर ख्लास रहता है तो मैं आप सभी को पार्ट फॉर वीडियो में पूरा कांसेप्ट क्लियर करा दूँगा यहां तक देखेंगे पार्ट फॉर वीडियो को आप देख लो ठीक है फिर तीनों क्लास कर लो मैं आपको टेस्ट लेने वाला हूँ तीनों क्लास कर लो टेस्ट रलूँगा और देखिए जो होस्टर वाड़ा की तयारी करना चाहते हैं तो प्ले लिस्ट पर जाएगा और साथ ही अपना नाम बताएगा कि जो लोग तयारी करना चाहते हैं यह पी एस्टी की जो लोग तयारी करना चाहते हैं तो आप अपना नाम कमेंट में बताएगा और वीडियो कैसा लागा आप कमेंट में बताएगा ठीक है वीडियो आपको कैसा लागा जल्दी से बताएग इंट्रेस्टिंग या फिर एक्सिलेंट या फिर हेल्पकूल कैसा लागा जल्दी से बताएं कमेंट में वीडियो आपको कैसा लागा कमेंट बताएं सुपर एक्सिलेंट जल्दी बताएं क्या है बिल्पूल फ्री है कोई पैसा नहीं ली रहे फ्री क्लास है पैड नाउ नो आई लोग और नाउ दिस नो फैड टिक ओके आज़ी क्लास यहीं इस्थगीत करते हैं और कल फार्ट फोर में आपको छत्ती जड़के कुछ प्रम्मु की स्थानों के नाम और इतिहास से कुछ कोश्चन बचा था उस दिन वो भी कम्लेट करा दूँगा मिक्सिंग क्लास करा दूँगा हो जाएगा फिर हाँ और क्या बलते है प्राचीन इतिहास से मैं कोश्चन नहीं लाया हूँ अभी ढूणना पड़ेगा मतलब उसको सिलेक्टर करना हम अभी देख रहे हैं 36 गड़ की क्लास ठीक है वहाँ सबके 20 से 25 नमबर पूचता है फिर आप हम पीएस्टी में 36 गड़ की जो क्लास है इसलिए हम पहले 36 गड़ का पूरा कंप्लेट करेंगे उसके बाद भारत का देखेंगे हम पहले 36 गड़ का पहले कंप्लेट कर लेते आपने अभी क्लास शुरू नहीं किया है और कमेंड इस्टार्ट कर रहे हैं कि कम्प्विटर कम्प्विटर पहले इसको तो रड़ लो यह खोश्चान लाया हम इतिहास से मंद्यकाने इतिहास से उसको रड़ लो फिर आप कम्प्विटर की तैयारी करना चलिए आज की ख्लास यहीं ओके बाय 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 इस्टुडेंड बाय बाय चलिए यह हम देखेंगे पार्ट फॉर में हम पार्ट फरी क्लास करा चुके हैं पार्ट वन और पार्ट टीस्क्रिप्शन की नीचे है जाओ